आ चुके हैं हम ऑपरेटिंग सिस्टम के लेक्चर नंबर फोर के साथ और इस लेक्चर में हम कवर कर रहे होंगे माउस के right click के ऑप्शन। अब लास्ट लेक्चर अगर आपने नहीं देखा तो इसमें हमने माउस के सेटिंग्स पढ़ा था, माउस के कीज़ कैसे काम करते हैं, व्हीलर के इनसाइड की होती है वो कैसे काम करता, तो ये सारी चीज़ें हम लास्ट लेक्चर में कवर कर चुके हैं। अब इस लेक्चर में हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं कि माउस के इनसाइड right click होता है, right click के थ्रू आपको ढेर सारे ऑप्शन मिलते हैं, उन ऑप्शन को हम समझ रहे होंगे स्टेप बाय स्टेप। तो ये सारे ऑप्शन right click के इनसाइड होते हैं, हम इन्हीं ऑप्शन को यहाँ पे देख रहे होंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट ऑप्शन के साथ और फर्स्ट टॉपिक के साथ जो कि होगा आइकन साइजिंग। तो ये रहा हमारा डेस्कटॉप और इस डेस्कटॉप का ये खाली जो एरिया है जहाँ पे इमेज लगा है, इस इमेज पे आप right click कर लो या खाली एरिया पे आप right click कर लो तो आपको ये ऑप्शंस मिल रहे होंगे। अगर आप किसी ऑप्शन पे या किसी आइकन पे right click करोगे तो ज़ाहिर बात है ऑप्शन कुछ और मिलेंगे। तो हम यहाँ पे ये वाले ऑप्शन देख रहे हैं कि डेस्कटॉप पे आप right click कर लो, आपको ये ऑप्शन मिल रहे होंगे। यही ऑप्शन हम यहाँ पे समझने वाले। तो पहला ऑप्शन आ रहा है व्यू। व्यू मीन्स आपको जो ये आइकन दिख रहा है इनकी कुछ सेटिंग्स होते हैं, उन सेटिंग्स को यहाँ पे इनेबल और डिसेबल करना। जैसे हमें सबसे पहले इसका जो साइज है वो छोटा बड़ा करना है तो आप व्यू पे क्लिक कर लो, आपको यहाँ पे तीन टाइप के साइजेस मिल रहे होंगे। सबसे पहला साइज आ रहा है यहाँ पे लार्ज, तो क्लिक करूंगा ये बड़े हो जाएंगे और इससे मीडियम हो जाएंगे और यहाँ पे इससे ये स्मॉल हो जाएंगे। इसके लिए हम शॉर्टकट की भी यूज करते हैं। आपके माउस के इनसाइड, आपके माउस के इनसाइड व्हीलर होता है, व्हीलर मतलब वो टायर। तो आपके माउस के इनसाइड वो जो टायर है यहाँ पे दरमियान में जो टायर है, इस टायर को आप घुमाओगे, ये आप फॉरवर्ड घुमा सकते हो और बैकवर्ड घुमा सकते हो, लेकिन इसके साथ आपने कंट्रोल की भी पकड़ के रखनी है। तो क्या होगा कंट्रोल की और व्हीलर के थ्रू, तो जब आप कंट्रोल की पकड़ के रखोगे और व्हीलर घुमाओगे तो यहाँ पे आइकन्स को देख लो, आइकन्स बड़े हो रहे हैं। इसी तरह अगर कंट्रोल की पकड़ के व्हीलर को पीछे की तरफ घुमाओगे तो आइकन्स यहाँ पे छोटे हो जाएंगे। तो आप शायद ही इन ऑप्शंस को यहाँ पे यूज़ कर लो, आप कंट्रोल व्हीलर के थ्रू आइकन्स को छोटा कर सकते हो और बड़ा कर सकते हो। अब मान लें आप किसी फोल्डर के इनसाइड मौजूद हैं और वहाँ पे भी आपको आइकन छोटे बड़े करने हैं, तो कंट्रोल के साथ व्हीलर आगे की तरफ घुमाओगे आइकन बड़े हो जाएंगे, कंट्रोल के साथ व्हीलर पीछे की तरफ घुमाओगे तो आइकन छोटे हो जाएंगे। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे आइकन को साइजेस दे सकते हो। Right click करके व्यू के इनसाइड भी आपको ये सेम ऑप्शन मिल रहे होंगे, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे इन फोल्डर्स को तरतीब दे सकते हो। तो आपको इस टाइप का लिस्ट चाहिए होगा तो आप right click करके यहाँ पे ये ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। डिटेल्स नाम का, डिटेल्स नाम का जो लिस्ट है वो आपको कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर दे रहा होता है। फिलहाल हम यहाँ पे right click कर रहे होंगे और व्यू के इनसाइड साइजेस देना या तो आइकन्स को छोटा बड़ा करना आपको आ चुका होगा। नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे ऑटो अरेंज नाम का। ऑटो अरेंज का मतलब क्या होगा, अगर मैं ये चेक हटा लूँ तो यहाँ पे इन आइकन्स को मैं मूव कर सकता हूँ। तो मैं लेफ्ट क्लिक पकड़ के रखूँगा, आइकन को इस तरह उठा के कहीं पे भी अपने हिसाब से रख सकता हूँ। तो अगर आप चाहते हो ये आइकन वापस अपने जगह पे चले जाए और तरतीब से यहाँ पे आ जाए तो आप right click कर लो, व्यू पे क्लिक कर लो और ऑटो अरेंज। गौर कर ले, मैं right click हमेशा यहाँ पे डेस्कटॉप पे कर रहा हूँ, खाली एरिया पे कर रहा हूँ, इमेजेस के ऊपर नहीं, या जो हमें आइकन्स दिख रहे हैं उनके ऊपर नहीं। तो right click करके व्यू के इनसाइड इस ऑप्शन का काम क्या है, चीज़ों को अरेंज करना और लॉक करना। अब इस वक्त ये लॉक हो चुके हैं, आप इन्हें मूव नहीं कर सकते और आगे पीछे आप कर सकते हो पर इन्हें आप मूव नहीं कर सकते। आप यहाँ पे इनके जो कतार बना हुआ है यहाँ से आप इन्हें नहीं हटा सकते, बेतरतीब नहीं कर सकते। अच्छा, नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे ऑप्शन जिसका नाम है align icons to grid.
Align icons to grid का मतलब क्या होता है, जैसे आपको यहाँ पे ये आइकन दिख रहा है तो ये मत समझना कि आइकन यहाँ पे डेस्कटॉप के ऊपर कुछ इस तरह से जगह ले रहा है जैसे मैं यहाँ पे इसके इर्द गिर्द लाइन ड्रा कर रहा हूँ। नहीं, ये यहाँ पे एक बॉक्स की शक्ल में और एक रेक्टेंगल की शक्ल में जगह ले रहा होता है। तो वो जो रेक्टेंगल होगा और वो बॉक्स होगा वो सिर्फ और सिर्फ इस आइकन को होता है, बाकी आइकन इस रेक्टेंगल के करीब नहीं आ सकते। कब तक? जब तक ये चेक लगा हो। तो आप ये चेक अगर हटाओगे, फिलहाल मैं यहाँ पे दिखा दूँ, देख लो मैं इसके करीब लेके जा रहा हूँ तो आइकन नहीं आ पा रहा, तो ये मैं इसके करीब लेके जा रहा हूँ, नहीं इसके करीब नहीं जाएगा। तो Right click करोगे, व्यू पे क्लिक करोगे, सबसे पहले ये चेक हटा लो क्योंकि ये तरतीब दे रहा था। दूसरा ये चेक भी आप हटा ले, जैसे ये चेक हटाओगे, अब अगर मैं यहाँ पे आइकन को एक दूसरे के करीब रखना चाहूँ तो मैं आराम से यहाँ पे आइकन को रख सकता हूँ। अब इन्हें वापस तरतीब देना है तो Right click करेंगे, व्यू पे क्लिक करेंगे, ये चेक लगा लो, Right click कर लो, व्यू पे क्लिक कर लो, ये चेक लगा लो, तो ना ये अपना जो रूल्स होते हैं, जो रेक्टेंगल होता है उसे ब्रेक करेंगे, ना ही ये बेतरतीब होंगे। नेक्स्ट ऑप्शन और लास्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे शो desktop Icons. तो आपको ये आइकन्स हाइड करना है, मतलब स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह करना है या लोगों से अपने ये आइकन्स हाइड करने, छुपाने हैं, तो व्यू पे क्लिक कर लो, show desktop icon, show desktop icons नाम का जो चेक है इसे हटा लो, तो यहाँ पे ये आइकन हाइड हो जाएंगे। अगर आइकन आपको वापस चाहिए होंगे तो Right click कर ले, व्यू पे क्लिक कर ले और शो desktop Icons नाम का जो ऑप्शन है इसका चेक लगा ले, ये आइकन्स वापस आ जाएंगे। इसके जस्ट बाद व्यू के साइड आपको ये ऑप्शन समझ आ चुके होंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है सॉर्ट बाय। सॉर्ट बाय मतलब तरतीब देना। तो ये हम तब यूज़ करते हैं जब हमारे पास डेटा बहुत ज़्यादा हो। जैसे डेटा स्टार्ट हो रहा है ए से और ए वाले फाइल्स बहुत सारे हज़ारों हैं और फिर बी वाले फाइल है, फिर सी वाले फाइल है, फिर डी वाले फाइल है और फाइल्स आगे पीछे पड़े। जैसे कि यहाँ पे स्टार्ट में आ रहा है जेड, फिर उसके बाद ए आ रहा है, फिर वाई आ रहा है, तो फाइल इस तरह बेतरतीब है। तो आप अगर फाइल्स को तरतीब देना चाहते हो, अरेंज करना चाहते हो, सॉर्ट करना चाहते हो, तो आप ये ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। शायद आप इनके लिए ये ऑप्शन यूज़ करते होंगे। फिलहाल मैंने यहाँ पे कुछ फोल्डर्स क्रिएट किए हैं डेमो के लिए, तो यहाँ पे ये फोल्डर आ रहे होंगे। इस वक्त ये जो फाइल्स है ये बारह से स्टार्ट है, बारह सबसे बड़ा नंबर है इस लिस्ट के इनसाइड और वन सबसे छोटा नंबर है। तो इस वाले तरतीब को हम यहाँ पे कह रहे होते हैं, अगर आपके यहाँ पे जो डेटा है वो बड़े नंबर से स्टार्ट हो रहा है और छोटे नंबर पे ख़त्म हो रहा है, तो इस टाइप का जो तरतीब होता है या सॉर्ट होता है इसे हम कहते हैं डिसेंडिंग। डिसेंडिंग मतलब बड़े नंबर से और लास्ट वाले नंबर से स्टार्ट करना और छोटे नंबर पे ख़त्म करना। इसी तरह एबीसी में भी होता है। तो अगर कुछ लेटर्स आपका जो डेटा है वो जेड से स्टार्ट हो रहा है और ख़त्म हो रहा है किस चीज़ पे, ए पे, तो ये डिसेंडिंग ऑर्डर होता है। इन्हें अगर असेंडिंग ऑर्डर में तरतीब देना चाहो, असेंडिंग क्या होता है, असेंडिंग मतलब वन से स्टार्ट कर लो और फिर ट्वेल्व पे ख़त्म कर लो, ये उल्टा इसका। तो Right click कर लें यहाँ पे और सॉर्ट बाय पे क्लिक कर लें। नेम के साथ मुझे यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर चाहिए तो हम असेंडिंग पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख लो ये चीज़ें तरतीब से हो जाएंगी, छोटे नंबर से स्टार्ट होके ये बड़े नंबर की तरफ जा रहे हैं। Right click करके वापस अगर आप सॉर्ट बाय पे क्लिक करोगे और यहाँ पे डिसेंडिंग पे क्लिक करोगे तो ये बड़े नंबर से स्टार्ट होके छोटे नंबर की तरफ जा रहे होंगे। और इसी तरह सेम लेटर्स के साथ होता है, तो आपको जेड से स्टार्ट करना है, फिर ए की तरफ जाना है या ए से स्टार्ट करके फिर जेड की तरफ जाना है, तो वो सारे काम आप यहाँ पे Right click, सॉर्ट बाय और यहाँ पे नेम चूज कर लो और असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर आपके सामने यहाँ पे होंगे। अब नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आ रहा होगा Refresh. अब Refresh हम कहाँ पे यूज़ करेंगे? Refresh मतलब जैसे हम यहाँ पे इंसान, तो हमें ख़ुद को Refresh करने के लिए हम नहाते हैं, हम बात लेते हैं। इसी तरह कंप्यूटर भी यहाँ पे रिफ़्रेशमेंट मांग रहा होता है। हाँ, हम इसे नहलाते नहीं हैं, पर हम इसे यहाँ पे Refresh कर सकते हैं विद दिस ऑप्शन। इस ऑप्शन के थ्रू हम इसे Refresh कर रहे होते हैं। जैसे right click करूँगा Refresh, तो ये Refresh हो जाएगा। पर रिफ़्रेशमेंट कब हमें चाहिए होगी? जब कंप्यूटर के इनसाइड आप कोई ऑप्शन इनेबल करते हैं वो उसी वक्त आपको रिजल्ट नहीं देता। जैसे कि मैं यहाँ पे सॉर्ट बाय फोल्डर की तरफ वापस चला जाऊँगा और यहाँ पे किसी भी एक फाइल को मैं रिनेम कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे ये बारह लिखा हुआ आ रहा है तो मैं यहाँ पे इसे नाइन कर लेता हूँ और इंटर करूँगा। अब यहाँ पे गौर कर ले क्या ये डेटा तरतीब से है? बिल्कुल तरतीब से नहीं है। तरतीब से होता तो ये दस लास्ट में होता और नौ पहले होता। Right click करोगे, सॉर्ट के इनसाइड जाओगे तो आप यहाँ पे देखोगे कि ये असेंडिंग तो चूजन है, फिर ये क्यों तरतीब से नहीं आ रहा? क्योंकि ये जो चेंज आपने किया है वो चेंज अभी तक Refresh नहीं हुआ है। तो आपने एक दफ़ा कंप्यूटर को या तो फिर अपना ये वाला जो फोल्डर है इसे Refresh करना है। तो right click के इनसाइड आपको शायद वो ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे Refresh नाम का, पर नहीं मिलता तो ऊपर ऑप्शन आ रहा होगा। यहाँ पे ये ऑप्शन एफ फाइव इसका शॉर्टकट की है, तो आप इस पर क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद देख लो यहाँ पे नौ ऊपर आ गए और दस यहाँ पे बाद में शिफ्ट हो गए। तो कुछ इस तरह से Refresh काम कर रहा होता है। जब भी आप कोई काम करते हो रिजल्ट उसी वक्त नहीं मिलता, तो आप हमेशा अपने कंप्यूटर की साइड रिजल्ट पाने के लिए या वो चेंज पाने के लिए Refresh कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे Undo. Undo मीन्स जब आप कंप्यूटर के इनसाइड कोई मिस्टेक कर लेते हो तो उस मिस्टेक को ख़त्म करने के लिए आप एक स्टेप पीछे जाना चाहते हो। जैसे कि हम यहाँ पे इस वाले फाइल को सिलेक्ट करेंगे और मान लें गलती से मैंने डिलीट की प्रेस कर ली और ये फाइल यहाँ से डिलीट हो गया। अब मुझे वो डिलीट नहीं करना था, वो गलती से डिलीट हुआ, तो हम Right click कर सकते हैं और यहाँ पे हमें ऑप्शन मिल रहा होगा Undo डिलीट। एक स्टेप पीछे जाओगे तो यहाँ पे वो आइकन पड़ा था, एक स्टेप पीछे जाने से वो आइकन जो यहाँ पे पड़ा था वो विंडो आपको मिल जाएगी। तो एक स्टेप हमें पीछे जाना है तो Undo डिलीट, तो एक स्टेप आप पीछे जा चुके और ये आइकन आपको यहाँ पे वापस मिल गया। और इसका बिल्कुल अपोजिट एक ऑप्शन होता है जिसका नाम होता है Redo. Redo मतलब एक स्टेप आगे जाना। जैसे आप मल्टीपल स्टेप्स इस तरह पीछे जाते हो तो आप चाहते हो ये मल्टीपल स्टेप मुझे पीछे नहीं जाना था, गलती से मैं बहुत ही ज़्यादा पीछे आ चुका हूँ। अब वापस आगे आने के लिए आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पे Redo, और Redo के लिए शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस वाई, Undo के लिए शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस जेड। ये चीज़ें ज़्यादातर एम एस वर्ड और जो सॉफ्टवेयर होते हैं उसकी इनसाइड हम यूज़ कर रहे होते हैं। फिलहाल Right click करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा होगा न्यू। न्यू के इनसाइड आपको आपके सॉफ्टवेयर मिल रहे होते हैं, जो भी सॉफ्टवेयर आपने इंस्टॉल किए हैं उनकी फाइल्स आप डायरेक्टली यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। जैसे मुझे एम एस वर्ड का फाइल चाहिए तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो एम एस वर्ड का एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट मुझे मिल जाएगा। डबल क्लिक करके आप यहाँ पे इसे ओपन कर सकते हो और इसके इनसाइड आप टाइपिंग कर सकते हो। अब अगर मुझे Undo करना है तो कंट्रोल जेड मैं Undo कर सकता हूँ, कंट्रोल वाई मैं यहाँ पे Redo कर सकता हूँ। Redo मतलब आगे आना और Undo मतलब पीछे जाना। तो Right click करेंगे, Right click के इनसाइड न्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे फोल्डर, फोल्डर हमारा एक पूरा टॉपिक होगा। फिलहाल फोल्डर यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हो। हम आगे पढ़ेंगे फोल्डर के खुद की सेटिंग्स होते हैं, वो सारी चीज़ें हम step by step next lecture में कवर कर रहे होंगे। यहाँ पे न्यू पे क्लिक कर लो, एक और ऑप्शन आपको मिल रहा होगा शॉर्टकट। किसी भी चीज़ का शॉर्टकट बनाना, जैसे कि आप मल्टीपल स्टेप्स लेते हो एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन की तरफ जाने के लिए। जैसे मैं यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ तो मैं एक दफ़ा दिस पीसी पे आया, फिर यहाँ पे डबल क्लिक कर लिया और इसके बाद मैं ये फाइल यहाँ से एक्सेस कर सकता हूँ। तो आप चाहते हो इस फाइल को शॉर्टकट तरीके से मुझे एक्सेस करना है तो इसका शॉर्टकट आप डेस्कटॉप के ऊपर बना सकते हो। डेस्कटॉप के ऊपर शॉर्टकट बनाने के लिए आप न्यू की तरफ चले जाएँ, और यहाँ पे शॉर्टकट पे क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद वो फाइल जहाँ पे भी पड़ा है आप ब्राउज़ कर लो या तो उसका लोकेशन यहाँ पे पेस्ट कर लो। फिलहाल हम ब्राउज़ पे क्लिक कर रहे होंगे और वो फाइल कहाँ पे था तो आपको हो गया दिस पीसी और दिस पीसी के इनसाइड लोकल डिस्क सी और यहाँ पे मिन जी डब्ल्यू, इसे सिलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर लो और नेक्स्ट पे क्लिक कर लो और फिर फिनिश पे क्लिक कर लो तो आपके सामने उसका शॉर्टकट आ जाएगा। ये रियल फाइल नहीं, ये शॉर्टकट है, हम इसे डिलीट कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसे डिलीट कर लेता हूँ। तो कुछ इस तरह से किसी भी चीज़ का शॉर्टकट, अगर मल्टीपल स्टेप्स आप जाके किसी चीज़ को एक्सेस कर रहे हो तो उसका शॉर्टकट बना लो, ईजी टू एक्सेस बनेगा। न्यू पे क्लिक कर लो, शॉर्टकट बना लो, ईजी टू एक्सेस डेस्कटॉप के ऊपर होगा, आप आराम से उसे एक्सेस कर सकते हो। बाकी ये सारे सॉफ्टवेयर है, आपके कंप्यूटर में ये कम होंगे, मेरे कंप्यूटर में ही ज़्यादा आ रहा है, तो ये डिपेंड करता है आपने कितने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए हैं। तो जिस सॉफ्टवेयर के हवाले से भी आपको यहाँ पे फाइल चाहिए होगा उस फाइल पे आप सिंपल क्लिक कर लो तो उसका फाइल आपको यहाँ पे मिल रहा होगा। Right click के इनसाइड नेक्स्ट ऑप्शन न्यू के बाद आ रहा होगा Display Settings, तो हम इस पर क्लिक कर रहे होंगे। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक कर लिया तो इसके इनसाइड हमें यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शंस मिलते हैं। सबसे पहले मेरे पास यहाँ पे मल्टीपल स्क्रीन्स हैं, तो ये मुझे यहाँ पे मल्टीपल स्क्रीन्स का यहाँ पे ऑप्शंस दे रहा है। और यहाँ पे देख ले ऊपर इस वक्त मुझे कहा जा रहा है कि आपका जो ओरिजिनल स्क्रीन या तो जो मेन स्क्रीन है वो इस वक्त ये फर्स्ट स्क्रीन होने जा रहा है जो मेरा लैपटॉप है। ये दूसरा मैंने यहाँ पे एक्सटर्नल स्क्रीन इसके साथ अटैच किया है और मैंने इस वक्त ऑप्शन चूज़ किया है यहाँ पे एक्सटेंड। एक्सटेंड मतलब कि अगर आप यहाँ पे एक स्क्रीन यूज़ करते हो तो आप चाहते हो ये स्क्रीन मुझे बड़ा करना है, तो अब जो दूसरा स्क्रीन उसके साथ अटैच करते हो, दूसरा स्क्रीन उसके साथ अटैच करते हो तो यहाँ पे जो भी दिखता है वो आप यहाँ पे भी दिखा सकते हो, वो डुप्लीकेट होता है। तो अगर आप चाहते हो मुझे ये वाला स्क्रीन बंद करना है तो इसके लिए भी आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल रहे होते हैं। ये वाला स्क्रीन बंद करना है तो इसके लिए भी यहाँ पे ऑप्शंस होते हैं। ये वाला स्क्रीन बंद करना है तो इसके लिए भी यहाँ पे ऑप्शंस होते हैं। एक्सटेंड मतलब कि आप यहाँ पे जो काम कर रहे हो वो काम सिर्फ यही तक रहे, बाकी इस स्क्रीन के ऊपर मैं कुछ और Windows ओपन कर लूँ, कुछ और काम कर सकूँ। जैसे आप यहाँ पे वीडियो देख लो और यहाँ पे उस वीडियो की जो भी चीज़ें होंगी वो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो या तो अपने नोट्स बना सकते हो। तो कुछ इस टाइप का एक्सटेंड काम कर रहा होता है। एक्सटेंड मतलब अगर स्क्रीन का साइज़ आपका इतना आ रहा है तो आप इसे बड़ा कर सकते हो, आप यहाँ तक इसे फैला सकते हो। अगर आप यहाँ पे दूसरा स्क्रीन पहले अटैच करोगे, अटैच करने के बाद एक्सटेंड ऑप्शन यहाँ से चूज़ कर लो और वो चूज़ करने के बाद आप एक स्क्रीन के ऊपर जो काम कर रहे हो वो काम सिर्फ वही तक होगा और दूसरे स्क्रीन के ऊपर आप कुछ और काम कर सकते हो आराम से। आप मल्टीपल स्क्रीन कनेक्ट कर लें और ये ऑप्शन ट्राई कर लो, समझ आ जाएगा। यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे brightness. तो हम यहाँ पे अपने स्क्रीन का जो brightness है वो कम कर सकते हैं इसके थ्रू और ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे आगे आ रहा है Night Light. अगर आप आंखों की कमजोरी से बचना चाहते हो तो ये ऑप्शन आपके लिए होगा। आप यहाँ पे क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद अब ये ऑप्शन सबसे पहले टॉप पे आप इनेबल कर लें और जैसे ही इनेबल करूँगा तो यहाँ पे आपको स्क्रीन येलो दिख रहा होगा और बाकी यहाँ पे इसके जो सेटिंग्स होंगे आप यहाँ पे इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हो। तो इसका स्ट्रेंथ आपको कितना रखना है, कितना आपने लाइट से बचना है, आंखों को कितना प्रोटेक्ट करना है, वो आप अपने हिसाब से यहाँ पे रख सकते हो। बाकी यहाँ पे शेड्यूल नाम का भी ये ऑप्शन दे रहा है। शेड्यूल का मतलब कि ऑटोमेटिक एक टाइम होती है, जैसे सुबह के वक्त सूरज होता है और सूरज के टाइम पे ये जो डिस्प्ले है ये इतना आंखें ख़राब नहीं करता, पर रात के वक्त अगर आप अंधेरे में बैठते हो तो ज़ाहिर बात है ये फिर ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर रहा होता है और आंखें ज़्यादा ख़राब करता। तो आप यहाँ पे इस ऑप्शन को इनेबल कर लें और यहाँ पे इसे टाइम दे दें। आप टाइम दे सकते हो कि किस टाइम से किस टाइम के बीच में आपको इनेबल होना है।
और किस टाइम को आपने वापस टर्न ऑफ होना है। तो आप यहाँ पे इन्हें शेड्यूल भी कर सकते हो अपने हिसाब से। तो सनसेट टू सनराइज़ ये खुद से यहाँ पे ऑप्शन भी दे रहा है। सनसेट कब होता है? छः उन्नीस पे, और सनराइज़ कब होता है? छः छब्बीस पे। आप इन टाइम के बीच में अगर ये ऑप्शन इनेबल करना चाहते हो तो ये चूज़ कर लो। आगे जाते हैं यहाँ पे नेक्स्ट आ रहा है स्केल। स्केल मीन्स कि आपके स्क्रीन के ऊपर जो चीज़ें आपको दिख रहे हैं, जो टास्क बार दिख रहा है, इसे आपने कितना छोटा और कितना बड़ा दिखाना है। इस वक्त मेरा जो यहाँ पे स्केल है, जो जूम है, वो 125% है और ये मुझे रिकमेंडेड बता रहा। बाकी मैं यहाँ पे 100% उठा सकता हूँ। 100% से स्क्रीन थोड़ा सा जूम आउट हो चुका है। वापस क्लिक करूँगा, यहाँ पे 175% उठा सकता हूँ और इससे चीज़ें देख लो कितने बड़े हो चुके हैं। तो आप इस तरह अपने स्क्रीन का जो जूम है वो इस तरह अपने हिसाब से रख सकते हो। फिलहाल मैं 125% वापस चूज़ कर लेता हूँ। नेक्स्ट आ रहा है डिस्प्ले रेजोल्यूशन। अब डिस्प्ले रेजोल्यूशन कब काम आता है? कुछ ऐप्स होते हैं, आप उन ऐप्स को जब डाउनलोड करते हो वो आपसे क्वेश्चन ज़रूर करते हैं कि क्या आपका स्क्रीन 1200 या 80 या 40 पिक्सल्स का रेजोल्यूशन सपोर्ट करता है या नहीं। रेजोल्यूशन का सिंपल मतलब होता है कि स्क्रीन जो आपके पास यहाँ पे मौजूद है उस स्क्रीन के इनसाइड छोटे छोटे पिक्सल्स, जैसे कि इमेजेस होते हैं तो इमेजेस को बनाया जाता है किसके बेस पे? पिक्सल्स के बेस पे। इमेजेस के इनसाइड पिक्सल्स होते हैं, इसी तरह स्क्रीन के इनसाइड भी पिक्सल्स होते हैं। तो इस वक्त मेरे स्क्रीन के ऊपर कितने पिक्सल्स होंगे तो आप इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर लो। 1920 को 1080 के साथ मल्टीप्लाई कर लोगे तो टोटल अमाउंट जो भी आएगा, टोटल नंबर जो भी आएगा, उतने ही इस वक्त मेरे स्क्रीन के ऊपर पिक्सल्स मौजूद है। पिक्सल्स ज़्यादा होंगे तो क्वालिटी अच्छी रहेगी, पिक्सल्स कम होंगे तो क्वालिटी ख़राब रहेगी। तो हम यहाँ पे क्लिक करके रेजोल्यूशन इस वक्त सबसे हाईएस्ट मेरा चूज़न है, बाकी हम यहाँ पे रेजोल्यूशन कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं। कम करूँगा तो देख लो स्क्रीन यहाँ पे बिल्कुल क्रॉप हो चुका है और चीज़ें मुझे छोटे दिख रहे हैं। मैं यहाँ पे इसे फिलहाल रिवर्ट करूँगा। तो आप यहाँ पे देखोगे जो भी ऐप्स आप डाउनलोड करते हो उस ऐप्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे रेजोल्यूशन सेट कर लो। उसके डिस्क्रिप्शन में आपको ज़रूर बताया जाता कि आपकी स्क्रीन के रेजोल्यूशन इतने होते तभी ये ऐप चलेगा, वरना नहीं। यहाँ पे नेक्स्ट आ रहा है डिस्प्ले ओरिएंटेशन। डिस्प्ले ओरिएंटेशन तब काम आता है जब आपका यहाँ पे जो स्क्रीन है वो टच हो। तो अगर आप टच स्क्रीन यूज़ करते हो तब आपके हेल्प का ऑप्शन ये रहेगा। तो आप टच स्क्रीन में ज़ाहिर बात है जब आप मोबाइल यूज़ करते हो कभी पोर्ट्रेट मोड में यूज़ करते हो, कभी लैंडस्केप मोड में यूज़ करते हो, तो ये होता है लैंडस्केप। तो इसे हम लैंडस्केप मोड कह रहे होते हैं जिसमें विड्थ ज़्यादा होता है, हाइट कम, और इसे हम पोर्ट्रेट मोड कह रहे होते हैं जिसमें विड्थ कम होता है, हाइट ज़्यादा होता है। तो हम यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद पोर्ट्रेट पे क्लिक करेंगे तो स्क्रीन यहाँ पे देख लो कुछ इस तरह से अजीब बिहेव कर रहा है। वापस हम रिवर्ट करते हैं इसे और वापस आप यहाँ पे क्लिक कर लें, नीचे आ जाएंगे, लैंडस्केप पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट आ रहा है लैंडस्केप फ्लिप। फ्लिप मतलब यहाँ पे जो ऑप्शन नीचे दिख रहे हैं ये ऊपर की तरफ चले जाएंगे और ऊपर वाले ऑप्शन नीचे की तरफ आ जाएंगे, फ्लिप्ड हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसी तरह ये बिल्कुल उल्टा हो चुका है और हम यहाँ पे रिवर्ट पे क्लिक करेंगे, ये वापस यहाँ पे ठीक हो जाएगा। बाकी ऑप्शन आप खुद से ट्राई कर लो। स्क्रीन को आपने यहाँ वहाँ मूव करना है, किसी के साथ खेलना है, किसी की स्क्रीन को ख़राब करना है तो आप ये ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। आगे आ रहा है एडवांस डिस्प्ले, तो आप इस पर क्लिक कर लें और इसके साइड आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दिया जाता आपके यहाँ पे स्क्रीन के हवाले से, तो इन्हें पढ़ लो। और यहाँ पे आपके स्क्रीन कितने टाइम में Refresh होता है वो भी आपको यहाँ पे बताया जाता है। तो Refresh का रेट आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो फिलहाल मैंने यहाँ पे 48 जो रिकमेंडेड है ये खुद से चूज़ कर रहा है, तो मैं यहाँ पे सेटिंग चेंज नहीं करता, ये खुद से अपने हिसाब से यहाँ पे ये सेटिंग चूज़ कर रहा होता है। रिमूव डिस्प्ले फ्रॉम डेस्कटॉप, ये जो डिस्प्ले है ये डेस्कटॉप से रिमूव करना है तो ये चेक लगाओगे ये बिल्कुल हाइड हो जाएगा। आगे हम यहाँ पे जा रहे होंगे, नेक्स्ट आ रहा है ग्राफिक के हवाले से आपको इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है, तो ये भी आप एक दफ़ा चेकआउट ज़रूर कर लें। फिलहाल हम यहाँ पे इसे क्लोज करेंगे। तो ये थे सारे डिस्प्ले के इनसाइड ऑप्शंस। डिस्प्ले के इनसाइड हमने देखा कि रेजोल्यूशन को कंट्रोल कर सकते हो आप, यहाँ पे मल्टी स्क्रीन को कंट्रोल कर सकते हो और आप इवन यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड और ओरिएंटेशन को स्क्रीन का कंट्रोल कर सकते हो वगैरह। यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है पर्सनलाइज, और ये सबसे बड़ा ऑप्शन होता है यहाँ पे Right click के इनसाइड, तो हम इस पर क्लिक कर रहे होंगे। क्लिक करने के बाद सबसे पहला ऑप्शन आपको मिल रहा होगा बैकग्राउंड, तो आप यहाँ पे बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे दिख रहा होगा बैकग्राउंड, आपको ये बैकग्राउंड पसंद नहीं आ रहा तो आप चेंज कर सकते हो, तो आप यहाँ पे क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे डिफरेंट टाइप के पिक्चर्स आ रहे होंगे, तो आप यहाँ पे पिक्चर चूज़ कर लें, जो भी पिक्चर आपको ठीक लगे। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करके सॉलिड कलर भी चूज़ कर सकते हैं। सॉलिड कलर मतलब ये ब्लैक कलर बैकग्राउंड में फिल हो जाएगा। तो अब यहाँ पे देखोगे सिर्फ बैकग्राउंड में मुझे ब्लैक कलर ही दिख रहा है, बाकी सॉलिड कलर जो भी आपको चाहिए होगा आप बैकग्राउंड में वो कलर अप्लाई कर सकते हो, जो भी आपको पसंद आता है अपने हिसाब से यहाँ पे कलर लगा लो। कलर पसंद नहीं आता तो आप इमेजेस भी लगा सकते हो। तो इमेजेस के लिए यहाँ पे क्लिक कर लो, पिक्चर चूज़ कर लो। पिक्चर चाहिए तो पिक्चर पे क्लिक कर लो, यहाँ पे पिक्चर वापस आ जाएंगे। क्लिक करोगे तो बैकग्राउंड में यहाँ पे आपको पिक्चर मिल रहा होगा। बाकी इसके सेटिंग्स भी यहाँ पे होते हैं, जैसे इस वक्त जो पिक्चर है वो छोटा है, स्क्रीन के ऊपर पूरा नहीं आ पा रहा, तो आप यहाँ पे फिट की बजाय फिल पे क्लिक कर लो, तो यहाँ पे ये इमेज देखोगे ये फिल हो जाएगा। तो अगर इमेज आप अप्लाई करते हो और वो इमेज फिल नहीं हो पा रहा तो ज़ाहिर बात है फिर यहाँ पे आके आप इन ऑप्शंस का यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। इमेज छोटा होगा तो टाइल, टाइल मतलब अगर स्क्रीन इतना बड़ा आ रहा है तो उसके साइड इमेज इतना अगर जगह ले रहा है तो ये बार बार खुद को इस तरह रिपीट कर करके कर करके स्क्रीन को फिल कर लेगा। तो टाइल का मतलब यही होता है बार बार रिपीट करके स्क्रीन को फिल करना। बाकी ऑप्शन आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, जैसे सेंटर ऑप्शन होता है, स्पेन ऑप्शन होता है। सेंटर के थ्रू इमेज अगर क्रॉप हो रहा है ये बड़ा होकर साइडों से क्रॉप हो रहा होगा। बाकी आप यहाँ पे फिट यूज़ कर सकते हो, फिल यूज़ कर सकते हो, तो इमेज पे डिपेंड करता है, छोटा इमेज है तो ये ऑप्शन आप अपने हिसाब से चूज़ कर लें। यहाँ पे जो भी इमेज आपको चाहिए होगा आप यहाँ पे इमेज उठा सकते हो और इवन आप इमेजेस को ब्राउज भी कर सकते हो। ब्राउज मतलब कहीं और से इमेज उठाना, तो हम ब्राउज फोटो पे क्लिक करेंगे। जहाँ पे भी आपके कंप्यूटर में इमेजेस होंगे आप उन इमेजेस को सिलेक्ट कर लो, चूज पिक्चर पे क्लिक कर लो, तो बैकग्राउंड में देखोगे ये पिक्चर यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। अब ये इमेज इस वक्त सेंटर है तो हम यहाँ पे क्लिक करके इसे टाइल कर सकते हैं। टाइल अगर इमेज छोटा होगा तो ये बार बार स्क्रीन के ऊपर रिपीट हो जाएगा। फिलहाल ये इमेज बहुत बड़ा है तो बार बार रिपीट नहीं हो रहा स्क्रीन के ऊपर। हम सेंटर कर सकते हैं, हम स्पेन कर सकते हैं और हम यहाँ पे स्ट्रेच कर सकते हैं। स्ट्रेच मतलब खींच के स्क्रीन को फिल कर लो और यहाँ पे फिट भी आ रहा है तो फिल भी आ रहा है। आप अपने हिसाब से यहाँ पे ऑप्शन चूज कर ले, जो भी आपको ठीक लगे उस जगह पे आप स्टॉप कर लें। अच्छा, यहाँ पे नेक्स्ट आ रहा है कॉन्ट्रास्ट थीम। यहाँ पे एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, स्लाइड शो। तो आप यहाँ पे क्लिक कर लें। स्लाइड शो का मतलब क्या होगा, जैसे एक इमेज है उसके बाद दूसरा इमेज आ जाता है, कुछ कंप्यूटर में आपने देखा होगा, फिर तीसरा इमेज, फिर फोर्थ इमेज। उसका टाइम यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो कि एक के बाद जो दूसरा इमेज होगा वो कितने मिनट में आना चाहिए। तो यहाँ पे क्लिक कर लो, यहाँ पे आप टाइम दे सकते हो, जैसे मैं वन मिनट चूज कर लेता हूँ। अब जो इमेजेस है वो तो आप बताओगे, तो वो बताने के लिए हम यहाँ पे ब्राउज पे फिर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक कर ले। ब्राउज पे क्लिक करने के बाद जो इमेजेस आपको बार बार रिपीट करना है, एक के बाद दूसरा लेना है, दूसरे के बाद तीसरा लेना है, तो वो आप अपने कंप्यूटर के इनसाइड से चूज़ कर लें और सिंपल मल्टीपल इमेजेस चूज़ कर सकते हो। और उसके बाद हर इमेज एक एक मिनट के बाद क्या होगा, चेंज होगा। बाकी इसकी ये सेटिंग्स होते हैं, इन सेटिंग्स को आप इनेबल कर सकते हो, डिसेबल कर सकते हो, डिपेंड करता है आपने कितने इमेजेस चूज़ किए। नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे कंट्रास्ट थीम। तो आप यहाँ पे जो स्क्रीन देख रहे हो इसे आप बिल्कुल चेंज कर सकते हो, अलग अंदाज दे सकते हो, अलग शक्ल स्ट्रक्चर दे सकते हो। तो आप यहाँ पे क्लिक कर लें, यहाँ पे आपके सामने कुछ कंट्रास्ट आ रहे होंगे, जो भी कंट्रास्ट आपको यहाँ पे पसंद आता यहाँ पे क्लिक करके वो कंट्रास्ट चूज़ कर लो। जैसे कि नाइट स्काई, मैं नाइट स्काई को यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ, अप्लाई पे क्लिक करूँगा, थोड़ा सा ये आपसे वेट मांगेगा और इसके बाद देख लो मेरे यहाँ पे पूरा स्क्रीन यहाँ पे चेंज हो चुका है। बाकी जो भी आपको स्ट्रक्चर यहाँ पे पसंद आ जाता है तो यहाँ पे क्लिक करके अपने इवन यहाँ पे जो स्ट्रक्चर होते हैं जो थीम आपने चूज़ किया उसे अपने हिसाब से एडिट भी कर सकते हो। कलर कौन सा देना है, किस चीज़ को कौन सा कलर देना है, बैकग्राउंड, टेक्स्ट वगैरह, इन सभी चीज़ों का यहाँ पे सेटिंग मौजूद है। तो आप इन सेटिंग को एक दफ़ा चेकआउट ज़रूर कर लें। फिलहाल मैं यहाँ पे ऑप्शन चूज़ करूँगा नन, तो ये हमें वापस अपना पुराना जो स्क्रीन है वो दे देगा। फिलहाल बाहर निकलते हैं और ये थे आपके सेटिंग डिस्प्ले के हवाले से। और अगर कोई ऐसा कलर जो आपको चाहिए यहाँ पे नहीं मिल रहा तो व्यू कलर पे क्लिक कर लो, आप अपने हिसाब से यहाँ पे कलर बना सकते हो। तो जो भी कलर आप बनाओगे और इसके बाद आप डन पे क्लिक करोगे तो वो कलर यहाँ पे बैकग्राउंड में अप्लाई हो रहा होगा। तो मेरा इमेज यहाँ पे छोटा आ रहा है और बैकग्राउंड में ये आ रहा है, तो ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा। तो मैं यहाँ पे इसके साथ बैकग्राउंड को मैच करने के लिए साइडों पे मैं बैकग्राउंड में ब्लैक कलर चूज़ कर लेता हूँ, तो फिर ये खूबसूरत दिखने लगता है। तो ये थे पर्सनलाइज के साइड कुछ ऑप्शंस। तो हम यहाँ पे बाहर निकलते हैं वापस और नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे कलर्स का। तो आप यहाँ पे कलर्स कंट्रोल कर सकते हो, जैसे कि टास्क बार का कलर होता है और मेन्यू के इनसाइड ये कलर्स जो आपको दिख रहे हैं, ये कलर जो आपको दिख रहा है ये सारे आप चेंज कर सकते हो इसके इनसाइड से। तो आप कलर्स पे क्लिक कर लें। कलर पे क्लिक करने के बाद रिसेंट कलर इस वक्त ये आ रहा है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेन्यू देख लो, रेड कलर और रेड फील दे रहा होगा। अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कलर चेंज हो जाएंगे और इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे फिर कलर चेंज हो जाएंगे। तो ये विंडो के कलर्स भी इसके साथ चेंज हो रहे होते हैं। बाकी यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है चूज़ योर मोड, तो आप यहाँ पे मोड चूज़ कर सकते हो, जैसे लाइट मोड, तो ये लाइट हो जाएगा, डार्क मोड होता है। और नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है ट्रांसपेरेंसी, जैसे कि इसके बिहाइंड आप बाकी चीज़ें इस वक्त देख पा रहे हैं। तो अगर मैं ये अनचेक कर लूँ तो देख लो बैकग्राउंड सॉलिड हो जाता है और इसके बिहाइंड आप कुछ भी नहीं देख सकते। तो मैं चेक वापस लगाऊंगा, ये ट्रांसपेरेंसी वाला जो फॉर्मेट है या जो इफेक्ट है वो मुझे अच्छा लग रहा है, मैं इसी के साथ यहाँ पे रहूँगा। तो आप यहाँ पे विंडो के साइड जो चीज़ें देख पा रहे हो उनका जो कलर है वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। और इसके नीचे यहाँ पे कुछ ऑप्शंस भी दे रहे हैं, जैसे कि show accent colour on start and task bar. तो अगर मैं ये चेक लगा लूँ और देख लो यहाँ पे जो भी कलर मैंने चूज़ किया वो टास्क बार पे भी आ रहा होगा, यहाँ पे भी आ रहा होगा और स्टार्ट मेन्यू के इनसाइड भी आ रहा होगा। तो अगर मैं यहाँ पे पिंक कलर चूज़ कर लेता हूँ तो यहाँ पे भी पिंक कलर होगा, यहाँ पे भी पिंक कलर होगा। तो टास्क बार वगैरह का कलर अगर आप डिसेबल करना चाहते हो यहाँ पे वापस ये अनचेक कर लें, ये वापस डिसेबल हो जाएगा। सिर्फ वो जो ऑप्शंस होंगे, जो लाइन्स होंगे, उनका कलर आपको यहाँ पे इस सेम कलर में मिल रहा होता। बाकी यहाँ पे बॉर्डर में भी आप सेम कलर्स को यूज़ कर सकते हो। जैसे इस वक्त यहाँ पे देख लें मुझे साइडों पे ये बॉर्डर का कलर पिंक मिल रहा, तो मैं यहाँ पे अपने हिसाब से यहाँ पे कलर उठा सकता हूँ। तो यहाँ पे जो विंडो के बॉर्डर्स होंगे उसके लिए भी आप अपने हिसाब से यहाँ पे कलर चूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे जो बॉर्डर्स आपको दिख रहे हैं वो इस वक्त ब्लू कलर में, क्योंकि हमने यहाँ पे ब्लू कलर चूज़ किया है और यहाँ पे ये ऑप्शन भी आपको ब्लू कलर में दिख रहे होंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे थीम्स। तो थीम के इनसाइड कुछ चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है, जैसे बैकग्राउंड, साउंड, कलर और माउस cursor. तो अगर मैं बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा तो ये बैकग्राउंड की तरफ मुझे लेके आ जाएगा कि बैकग्राउंड में कोई भी यहाँ पे इमेज चूज़ कर लो। और नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है साउंड, जिसे आप यूएसबी प्लग करते हो अपने लैपटॉप के साथ या तो जो चार्जर वगैरह होता है या किसी भी चीज़ को आप अपने कंप्यूटर के साथ अटैच करते हो तो कुछ साउंड प्ले हो जाती है, तो वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो आप यहाँ पे क्लिक कर ले, ये साउंड की तरफ लेके जाएगा, तो आप यहाँ से अपने हिसाब से साउंड चूज़ कर लो। फिलहाल मैं इसे यहाँ पे Windows डिफ़ॉल्ट पे रहने देता हूँ। और नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे माउस, ये जो माउस का cursor है इसे आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। हम इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिफरेंट टाइप के cursor होंगे, आप कोई भी cursor अपने हिसाब से यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। लास्ट लेक्चर में हमने ये पूरे ऑप्शंस पढ़ लिए। नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे कलर, इस वक्त कौन सा कलर चूजन है, ब्लैक कलर चूजन है, तो आप यहाँ पे क्लिक कर लें, अपने हिसाब से फिर यहाँ पे कलर चूज़ कर सकते हो। तो इन चार चीज़ों के कम्बिनेशन से आपका एक पूरा थीम बन जाता है और आप उन थीम को सेव कर सकते हो किसी भी नाम से, कोई भी नाम दे दो यहाँ पे, उस नाम से ये थीम सेव हो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि इन थीम का यहाँ पे खुद का नाम होता है, मैं यहाँ पे इस थीम को नाम दे देता हूँ नसीब खान। अब नाम देने के बाद हम सेव पे क्लिक करेंगे और सेव पे क्लिक करने के बाद मेरा यहाँ पे थीम आ रहा होगा, जिसमें मैंने इमेज एक सेलेक्ट किया, साउंड एक सेलेक्ट किया, कलर एक सेलेक्ट किया और माउस का cursor ये वाला सेलेक्ट किया है जो इस वक्त मुझे दिख रहा है। तो जब भी मुझे यहाँ पे थीम चाहिए होगा मैं इस पर क्लिक कर सकता हूँ। जैसे फ़िलहाल इस पर क्लिक करूँगा तो बैकग्राउंड भी चेंज हो जाएगा और थीम टोटल यहाँ पे क्या हो चुका है, चेंज हो चुका है। तो हम यहाँ पे कोई भी थीम अपने हिसाब से यहाँ पे उठा सकते हैं, जो भी थीम आपको ठीक लगे अपने हिसाब से यहाँ पे थीम उठा लो। फिलहाल मैं अपने थीम को वापस चूज़ करूँगा तो सारी चीज़ें इस थीम के अकॉर्डिंग और मेरे थीम के अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट हो जाएंगे। तो मैंने अपने थीम में ये डार्क चीज़ें सारे सेलेक्ट किए। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे कोई भी थीम चूज़ कर सकते हो और इवन थीम ब्राउज भी कर सकते हो। माइक्रोसॉफ्ट का जो स्टोर है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे डेस्कटॉप के आइकन का सेटिंग, डेस्कटॉप के आइकन्स को इनेबल और डिसेबल करना, वो आप यहाँ से इनेबल और डिसेबल कर सकते हो। तो हम यहाँ पे अगर चेक लगाते हैं, अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आइकन दिखने लगेंगे, और अगर चेक हटाते हैं, जैसे मुझे ये वाला आइकन्स नहीं दिखने तो चेक हटाऊंगा, ओके पे क्लिक करूँगा तो आइकन गायब हो जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन थीम के जस्ट बाद आ रहा होगा यहाँ पे dynamic lighting. ये लाइटनिंग जो स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रही होगी, इसमें कुछ settings होते हैं। जैसे पहला ऑप्शन आ रहा है use dynamic lighting on my device, तो अगर आप इसे इनेबल करोगे तो ये स्क्रीन को यहाँ पे अपने हिसाब से कंट्रोल करेगा। तो कुछ जगहों पे ये डिटेक्ट कर लेता है कि हाँ यहाँ पे मुझे यहाँ पे जो लाइटनिंग है उसे कम करना है या ज़्यादा करना है। कुछ जगहों पे आप ऐप्स यूज़ करते हो तो ऐप्स अगर फ्रंट पे आ जाते हैं तो वो लाइटनिंग को कंट्रोल कर लेते हैं, कम और ज़्यादा करते हैं। तो आप अपने हिसाब से इन ऑप्शंस को देख लो। बाकी brightness को कम ज़्यादा करना है तो आप ये ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। जब आप विंडो एल प्रेस करते हो या साइन आउट हो जाते हो तो एक स्क्रीन आपको दिखता है और उस स्क्रीन का सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हो। जैसे इस वक्त हमें अगर मैं लॉग आउट होगा तो मुझे ये वाला स्क्रीन बाहर की तरफ मिलेगा। कंप्यूटर से अगर बाहर निकलता हूँ तो यहाँ पे क्लिक करके आपके पास ऑप्शन होगा, ऑप्शन का नाम लॉक। तो अगर हम इस पर क्लिक करेंगे डेस्कटॉप से बाहर निकलेंगे, वहाँ पे मुझे ये वाला स्क्रीन दिख रहा होगा। तो हम यहाँ पे इसकी भी सेटिंग कर सकते हैं, इसमें कौन सी चीज़ें अटैच करना है, कौन सा इमेज लगाना है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। क्लिक कर लो, पिक्चर चूज़ कर लो। जैसे मैं ये पिक्चर लगाऊंगा तो बैकग्राउंड में ये इमेज दिखेगा। हम यहाँ पे क्लिक करके सेटिंग चेंज कर सकते हैं। विंडो स्पॉट लाइट, आप स्पॉट लाइट उठा सकते हो और पिक्चर उठा सकते हो। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे स्लाइड शो, मतलब एक पिक्चर के बाद दूसरा पिक्चर, तो आप यहाँ पे मल्टीपल पिक्चर सेलेक्ट करके इसे दे सकते हो। हम यहाँ पे पिक्चर चूज़ करेंगे तो सिंगल पिक्चर होगा। बाकी पिक्चर यहाँ पे डिफरेंट पिक्चर आपको दिए गए, तो इनमें से भी कोई पिक्चर आप क्लिक करोगे तो बैकग्राउंड में अप्लाई हो जाएगा। फिलहाल मैं अपना लोगो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। नेक्स्ट आपको कोई पिक्चर लोड करना है, बैकग्राउंड में लगाना है तो यहाँ से लोड कर सकते हो। ये फिर आपको कंप्यूटर की तरफ ले जाएगा, तो पिक्चर यहाँ से चूज़ कर लो। नीचे आ जाते हैं। अब स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे आपको क्या दिखाना है, मैं चाह रहा हूँ यहाँ पे कुछ फाइनेंस के हवाले से इंफॉर्मेशन आ जाए, नेट से डिटेक्ट किया जाए या तो न्यूज़ आ जाए, तो इस टाइप की चीज़ें अगर स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाने हैं तो आप यहाँ से ये चीज़ें चूज़ कर सकते हो। जैसे इस वक्त हमें बताया जा रहा है कि अगर आप इसे चूज़ करोगे तो ये वेदर दिखाएगा और कुछ चीज़ें खुद से स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे जब आप बाहर निकलोगे तो यहाँ पे कुछ विंडोज़ आ जाएंगे, यहाँ पे ये चीज़ें दिखा रहा होता है। बाकी आप यहाँ से अपने हिसाब से चूज़ कर लो। फिलहाल मैं यहाँ पे वेदर एंड मोर पे क्लिक कर लेता हूँ। अच्छा, यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है कि जो भी आपने बैकग्राउंड में पिक्चर चूज़ किया है उसी पिक्चर को सेम आपने लॉक स्क्रीन पर लगाना है, तो ये ऑप्शन इनेबल कर लो। तो जो भी मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड में पिक्चर चूज़ किया होगा, अगर ये डिफरेंट होगा और यहाँ पे आपने डिफरेंट पिक्चर चूज़ किया होगा तो इन दोनों को मैच करने के लिए ऑप्शन होता है। तो अगर आप एक इमेज चेंज करोगे दूसरा ऑटोमेटिक इसके साथ चेंज हो रहा होता है। बाकी नेक्स्ट यहाँ पे आ रहा होगा स्क्रीन टाइम। तो स्क्रीन टाइम क्या होता है, जिसे आप कुछ देर तक लैपटॉप या कंप्यूटर को यूज़ नहीं करते तो स्क्रीन को आपने बंद करना है नहीं करना, वो चीज़ें आप यहाँ से या वो सेटअप आप यहाँ से कर सकते हो। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, स्क्रीन एंड स्लीप, हम इस पर क्लिक करेंगे। मैंने यहाँ पे कुछ ऑप्शन चूज़ किए हैं, जैसे कि अगर बैटरी पे मैं मौजूद हूँ, जैसे कि चार्ज वगैरह कुछ नहीं हो रहा, तो स्क्रीन दो मिनट तक अगर मैं यूज़ ना करता हूँ तो इसे डिसेबल कर लो, स्क्रीन बंद कर लो। नेक्स्ट आ रहा है व्हेन प्लग्ड इन, तो अगर चार्ज पे लैपटॉप मौजूद है या चार्ज ले रहा हो तब भी आप दो मिनट के बाद अगर मैं लैपटॉप को यूज़ ना कर लूँ या स्क्रीन को यूज़ ना कर लूँ तो ज़ाहिर बात है इसे क्या कर लो, बंद कर लो, turn off my screen after two minutes. तो यहाँ पे सेटिंग्स होते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेटिंग चूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट आ रहा है पावर मोड। अगर आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हो तो ये लैपटॉप के इनसाइड ये तीन ऑप्शंस आपको मिल रहे होंगे। जैसे कि अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो चार्ज बहुत ज़्यादा खाएगा, पर यहाँ पे अपना जो लैपटॉप का performance है वो सबसे ज़्यादा बेस्ट हो जाएगा। बैलेंस्ड आप चूज़ कर सकते हो और यहाँ पे इस वक्त मैंने चूज़ किया है बेस्ट पावर एफिशिएंसी, तो यहाँ पे चार्ज में लैपटॉप ज़्यादा टाइम लगा रहा होता है। नेक्स्ट आ रहा है पावर सेवर। पावर सेवर को कब इनेबल करना है वो आपको यहाँ पे बताया जा रहा है, तो आप परसेंटेज चूज़ कर सकते हो। जैसे अगर लैपटॉप बीस परसेंट से नीचे गिर जाता है, दस परसेंट से नीचे गिर जाता है तो पावर सेवर को इनेबल कर लो। कभी भी इनेबल नहीं करना तो आप ये ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। और नेक्स्ट यहाँ पे बैटरी का यूजेज आपको बताया जा रहा। ये सारे ऑप्शन थे यहाँ पे लॉक स्क्रीन का। नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे टेक्स्ट इनपुट का। अगर मैं यहाँ पे किसी भी सॉफ्टवेयर को ओपन कर लूँ, जिसे मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ नोटपैड को। अब नोटपैड को ओपन करने के बाद तो मैं यहाँ पे ये जो भी चीज़ें मैंने लिखे हैं तो इसे मैं विद वॉइस भी टाइप कर सकता हूँ, with the help of voice भी टाइप कर सकता हूँ। अब वॉइस के थ्रू हम ये चीज़ें कैसे टाइप कर रहे होंगे, या मैं यहाँ पे वॉइस टाइपर बता रहा है। जैसे यहाँ पे अगर आपको इमोजीज इनेबल करने हैं तो विंडो डॉट की प्रेस कर लो, तो आप अपने विंडो के साथ डॉट की प्रेस कर लो या सेमी कॉलन प्रेस कर लो तो ये छोटी सी विंडो आ जाएगी। अब इसके साइड आपको यहाँ पे इमोजीज, गिफ्ट्स वगैरह ये सारी चीज़ें मिल रहे होंगे, तो आपको यहाँ पे जो भी चाहिए होगा आराम से आप यहाँ पे उठा सकते हो। ये स्टिकर वाला जो विंडो है इसे लाने के लिए हम अपने कीबोर्ड से विंडो की पकड़ के रख सकते हो और फिर डॉट प्रेस करेंगे या सेमी कॉलन, तो आपके सामने यहाँ पे ये स्टिकर वाली विंडो आ जाएगी। नेक्स्ट आ रहा है voice typing विंडो। तो अगर हम विंडो प्लस एच प्रेस करते हैं तो ये voice typing वाली विंडो हमारे सामने आ जाएगी। ये छोटी सी विंडो, इसके थ्रू मैं वॉइस के थ्रू चीज़ें टाइप कर सकता हूँ। जैसे हम यहाँ पे विंडो प्लस एच की प्रेस करूँगा तो ये वापस आ जाएगा और ये मुझे कह रहा है इस वक्त मैं आपको लिसन कर रहा हूँ, आप जो भी बोल रहे हो मैं आपको सुन रहा हूँ। और यहाँ पे देख लो ये चीज़ें टाइप करने की कोशिश कर रहा है, पर मैं उर्दू बोल रहा हूँ तो ज़ाहिर बात है इसे समझ नहीं आ रहा कि मुझे यहाँ पे क्या दिखाना है। तो देख लो यहाँ पे इसने थोड़ा सा चीज़ें यहाँ पे डिटेक्ट किया है, पर अगर मैं इंग्लिश में बोलूँगा तो ज़ाहिर बात है ये डिटेक्ट कर लेगा। तो यहाँ पे देख लो ये डिटेक्ट कर पा रहा है। फिलहाल हम इसे यहाँ पे स्टॉप करेंगे और इसे यहाँ पे क्लोज़ करेंगे। जैसे अगर हम विंडो प्लस सेमी कॉलम प्रेस करते हैं तो ये वाली विंडो आ जाएगी। इसका कलर आपको क्या रखना है वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो। तो जो भी कलर आपको रखना है अपने विंडो का, अगर मैं विंडो सेमी कॉलम प्रेस कर लूँ तो ये कलर आ रहा होगा। फिर क्लिक करूँगा इस वाले विंडो पे विंडो सेमी कॉलम, तो देख लो कलर यहाँ पे चेंज हो गया। तो आप अपने हिसाब से इन विंडोज़ को कलर दे सकते हो और जो टाइपिंग वाली विंडो है वो भी यहाँ से कलर ले रहा होता है। नीचे जाओगे तो टाइपिंग का सेटिंग आ रहा है, यहाँ पे कीबोर्ड का सेटिंग आप करना चाहते हो तो यहाँ पे कीबोर्ड का सेटिंग कर सकते हो। तो मेरे पास यहाँ पे एक टच कीबोर्ड होता है, तो अगर मैं यहाँ पे right click करूँगा या तो फिर हम यहाँ पे टच कीबोर्ड को यहीं से इनेबल कर सकते हैं। तो ओपन कीबोर्ड पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये छोटा सा कीबोर्ड और टच कीबोर्ड हमारे सामने आ रहा होगा। बाकी इसके जो ऑप्शन है वो आप स्मॉल कर सकते हो, आप लार्ज कर सकते हो और यहाँ पे इसका जो कीबोर्ड का जो साइज़ है वो कम और ज़्यादा कर सकते हो। तो अगर मैं यहाँ पे इसे बढ़ा लूँ, मान लो मैंने यहाँ पे इसे बढ़ा के हम यहाँ पे इसे बढ़ा ले तो मान लो ये देख लो जो ऑप्शन है वो सबसे ज़्यादा बड़े हो गए। अनअटैच भी कर सकते हैं, मतलब यहाँ से हटा भी सकते हैं। इस वक्त कीबोर्ड मूव नहीं हो रहा तो हम इसे मूव करने के काबिल बनाना है। जैसे मैं यहाँ पे बॉटम में नहीं चाहता, ऊपर की तरफ इस विंडो को ले जाना चाहता हूँ तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख लो ये विंडो अलग हो गई। बाकी इसे वापस अटैच करना है तो यहाँ पे क्लिक कर लो, ये वापस अटैच हो जाएगा। क्लोज़ करना है तो यहाँ पे क्लिक कर लो, ये विंडो क्लोज हो जाएगी। अच्छा, नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे टाइपिंग का सेटिंग। टाइपिंग का सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हो, जैसे कि टच टाइपिंग की साइड, यहाँ पे प्ले कीबोर्ड का जो साउंड है या स्पेस डबल स्पेस प्रेस करने से क्या होना चाहिए। तो यहाँ पे मल्टीपल चीज़ें आपको मिलते हैं, इन्हें एक दफ़ा अनचेक करके अपना टच कीबोर्ड चेकआउट कर लो। बाकी जो आपका फिजिकल कीबोर्ड है ये सारे उसके सेटिंग्स हैं। अब कीबोर्ड के ऊपर हम ऑटो करेक्ट का ऑप्शन बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। जैसे कोई गलती कर ली तो ये आपको सजेस्ट करेगा ये वर्ड आपका गलत है, तो आपको वर्ड के नीचे यहाँ पे एरर दे देता है। तो उसे इनेबल और डिसेबल करने के लिए आप ये ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। मल्टी लैंग्वेज को सपोर्ट करवाने के लिए ये ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। मल्टी लैंग्वेज के इनसाइड भी आपको सजेशन मिलने लगेंगे। और बाकी यहाँ पे सजेशंस, जैसे कि सजेशन फिजिकल कीबोर्ड के इनसाइड कुछ सजेशन मिल रहे होते हैं, ये वर्ड आपको इस तरह टाइप करना हो, जैसे कि आप सी लिखते हो तो सी से केट आ रहा होता है, तो ये आपको कुछ सजेशन दे रहा होता है कि क्या आप केट लिखना चाहते हो वगैरह। तो आप यहाँ पे इन चीज़ों को इनेबल और डिसेबल कर सकते हो अपने हिसाब से। बाकी अगर आप मिसपेल करते हो किसी भी वर्ड को तो आप यहाँ पे इसकी सेटिंग इनेबल और डिसेबल यहाँ से कर सकते हो। मिसपेल करोगे तो वो आपको हाईलाइट करके दे देगा वर्ड। बाकी टाइपिंग का इनसाइट्स वगैरह ये कुछ सेटिंग्स है, ये खुद से एक दफ़ा चेकआउट कर लो, ईजी है। नीचे आ जाते हैं, लैंग्वेज को इनेबल करना है तो आप यहाँ पे क्लिक कर लो। आप यहाँ पे अपने हिसाब से लैंग्वेजेस को इनेबल कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे दो लैंग्वेजेस इनेबल किए हैं। तो यहाँ पे हमारे पास इस वक्त विंडो का जो डिस्प्ले लैंग्वेज है वो यहाँ से चूजन है। ये विंडो के वक्त चेंज होता है, जब आप विंडो करोगे तो आपको बताया जाता है आप कौन से लैंग्वेज में विंडो चाहते हो, तो वहाँ पे ये चूज़ किया जाता। यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है, जैसे इस वक्त मेरे पास यहाँ पे दो लैंग्वेजेस इनेबल है, ये दो लैंग्वेजेस मैंने यहाँ से इनेबल किए। आप यहाँ पे एड अ लैंग्वेज पे क्लिक कर लो जो भी लैंग्वेज आपको पसंद आता है, जैसे मैं अरबी उठा लेता हूँ, नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे फिर हमने इंस्टॉल पे क्लिक करना है। ये अरबिक लैंग्वेज को सिंपल इंस्टॉल कर लेगा कुछ देर में और जैसे इंस्टॉल हो जाएगा तो यहाँ पे वो लैंग्वेज मुझे दिखने लगेगा। जैसे कि इस वक्त मुझे यहाँ पे दिख रहा है, पर हाँ इसका जो लैंग्वेज का पैक वगैरह है ये डाउनलोडिंग यहाँ पे स्टार्ट है। नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे तीन डॉट्स पे क्लिक कर ले, रिमूव पे क्लिक कर ले, वो लैंग्वेज यहाँ पे रिमूव हो जाएगा। कुछ इस तरह से लैंग्वेजेस को ऐड और रिमूव कर सकते हो। और फिर कंट्री और रीजन के हवाले से यहाँ पे कुछ मजीद चीज़ें आ रहा है, इनको आप खुद से एक दफ़ा फिर चेकआउट कर लें। हम यहाँ पे आगे बढ़ रहे होंगे तो मैं यहाँ पे पीछे चले जाता हूँ। यहाँ पे लास्ट ऑप्शन हम एक दफ़ा देख लेते हैं, बहुत काम का है। तो टेक्स्ट cursor और कलर, साइज़ और थिकनेस वगैरह आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। टेक्स्ट का cursor जैसे कि यहाँ पे ऊपर cursor ब्लिंक कर रहा होगा, इस cursor को कंट्रोल कर सकते हो आप यहाँ से। तो आप cursor को यहाँ पे ये वाला स्टाइल देना चाहते हो और इसका जो साइज़ है वो हम बढ़ा सकते हैं और इसके लिए कलर हम यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। जैसे मान लें मैंने यहाँ से रेड कलर की बजाय ब्लैक कलर चूज़ कर लिया, डन पे क्लिक करूँगा और अब अगर मैं कहीं पे भी cursor लेके जाऊँगा तो देख लो ये वाला सिंबल आ रहा है। तो ये जो cursor के ऊपर नीचे डॉट्स आ रहे हैं इसे हमने यहाँ से इनेबल कर लिया। बाकी इसके कलर आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो, डिसेबल करना है तो वापस इसे डिसेबल कर सकते हो। नेक्स्ट ये जो cursor का साइज़ है, जो थिकनेस है वो आप कंट्रोल कर सकते हो। तो हम यहाँ पे अगर इसे इनेबल करेंगे, इनेबल करने के बाद अब थिकनेस देख लो यहाँ पे cursor का, देख लो कितना मोटा cursor आ रहा है। तो आप यहाँ पे cursor को कंट्रोल कर सकते हो। मैं यहाँ पे फिलहाल इसे टिक रखता हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे आ रहा है माउस का जो cursor है, ये जो cursor है इसे चेंज करना, जो मैं यहाँ वहाँ मूव कर रहा हूँ तो आप यहाँ पे नीचे आ जाए, माउस पॉइंटर एंड टच, इस पर क्लिक कर ले। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिफरेंट टाइप के आपको cursor मिल रहे होंगे, तो आपको जो भी cursor चाहिए यहाँ पे अपने हिसाब से उठा ले। जैसे मैं यहाँ से ये कलरफुल cursor उठा लेता हूँ और इसका कलर जो भी आपको रखना है आप अपने हिसाब से यहाँ पे कलर रख लो। अपने हिसाब से यहाँ पे कलर चूज़ भी कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे ब्लैक चूज़ कर लिया तो ये ब्लैक कलर का मुझे cursor दे देगा। बाकी cursor का साइज छोटा करना है बड़ा करना है, जैसे इस वक्त देख लो cursor यहाँ पे बड़ा हो चुका है और यहाँ पे वापस हम इसे छोटा कर सकते हैं अपने हिसाब से। और यहाँ पे मज़ीद इसके ऑप्शंस आ रहे होंगे तो आप इन ऑप्शंस को भी एक दफ़ा ज़रूर चेक आउट कर लो। नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे स्टार्ट। स्टार्ट मतलब ये वाली जो मेन्यू होती है इसके सेटिंग्स करना, तो आप यहाँ पे क्लिक कर लो। क्लिक करने के बाद आपको स्टार्ट कैसे देखना है, जैसे हम यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ये वाला चूज़न है तो इस वक्त आपको स्टार्ट कुछ इसी तरह से दिख रहा होगा। अगर मैं यहाँ पे चेंज कर लूँ, जैसे इसमें ये नीचे वाले ऑप्शन है तीन आ रहे हैं, इसमें ऑप्शन ज़्यादा हो जाते हैं बॉटम वाले, तो अगर मैं ये चूज़ कर लूँ तो यहाँ पे देख लो नीचे वाले जो ऑप्शन है वो चार चार हमें साइड बाय साइड मिल रहे हैं। इसी तरह आप ये वाला ऑप्शन चूज़ कर सकते हो, नीचे वाले ऑप्शन कम दिखाने, जैसे रिसेंटली जो भी सॉफ्टवेयर आपने यूज़ किए वो कम दिखाए जाएंगे। तो आप यहाँ पे इनकी इनसाइड मजीद आप सेटिंग कर सकते हो, जैसे कुछ चीज़ें डिसेबल करना है, कुछ चीज़ें इनेबल करना है। तो यहाँ पे इसके मजीद यहाँ पे सेटिंग्स, यहाँ पे इसके मजीद सेटिंग्स आपको मिल रहे होंगे। इन सेटिंग्स को भी आप चेकआउट कर ले, चेक को इनेबल कर लो, डिसेबल कर लो, तो यहाँ पे देखोगे कुछ चीज़ें यहाँ पे गायब हो जाएंगे। जैसे हम यहाँ पे इस बटन के साथ कुछ चीज़ें लगाना चाहते हैं तो मैं फोल्डर पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेटिंग को इनेबल करते हैं, क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको सेटिंग दिख रहा होगा। मैं यहाँ पे इस ऑप्शन को इनेबल कर लेता हूँ, यहाँ पे फाइल एक्सप्लोरर को क्लिक करूँगा तो फाइल एक्सप्लोरर मुझे दिखेगा। और इन ऑप्शन को हम वापस यहाँ से कम और ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। आप यहाँ पे आराम से जो भी स्टार्ट मेन्यू का सेटिंग है वो यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे टास्क बार। टास्क बार हमारा अगला लेक्चर होगा, हम यहाँ पे टास्क बार को क्लिक करके यहाँ पे समझ रहे होंगे। इसके जस्ट बाद यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा होगा फॉन्ट्स का। आपके सॉफ्टवेयर के इनसाइड अगर कोई फॉन्ट आपको नहीं मिल रहा तो आप यहाँ पे आके फॉन्ट्स को सर्च कर लो और डाउनलोड कर सकते हो। और इसके इनसाइड मुझे यहाँ पे कुछ फॉन्ट्स मिल रहे होंगे। जैसे मुझे कोई नया फॉन्ट कहीं पे दिखा, उस फॉन्ट को मुझे डाउनलोड करना है, अपने कंप्यूटर में शामिल करना है, तो हम यहाँ पे चले जाएंगे किस चीज़ की तरफ, पर्सनलाइज के इनसाइड फॉन्ट्स की तरफ, और यहाँ पे फॉन्ट सर्च कर लो, सिंपल उसे डाउनलोड कर लो और इंस्टॉल कर लो। तो बिल्कुल इजी है, आप डायरेक्ट यहाँ पे गूगल से भी इन चीज़ों को डाउनलोड कर सकते हो। किसी फ़ॉन्ट को डिलीट करना है तो तीन डॉट्स पे क्लिक करना होता है, अनइंस्टॉल पे क्लिक करोगे अनइंस्टॉल कर लेगा, हाइड पे क्लिक करोगे तो इस सॉफ्टवेयर के इनसाइड आप यूज़ नहीं कर पाओगे। आप यहाँ पे right click करके हाइड कर सकते हो। तो अगर किसी सॉफ्टवेयर के इनसाइड आप ये फॉन्ट नहीं दिखाना चाहते तो आप हाइड कर लो, और अगर बिल्कुल डिलीट करना है कंप्यूटर से तो अनइंस्टॉल पे क्लिक कर लो। तो ये थे सारे ऑप्शंस आपके right click के। तो हमने यहाँ पे right click के इनसाइड पर्सनलाइज समझा, और पर्सनलाइज के साथ यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शन थे। स्टेप बाय स्टेप हमने इन ऑप्शंस को समझा सिवाय टास्क बार का। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम टास्क बार को कवर कर रहे होंगे।